हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Tech Boy Mukesh में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने infinix hot 12 play के फ़ोन में always on display setting कैसे करेंगे, अपने lock screen पे अपना नाम कैसे लिखेंगे। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है always on display. Always on display search करने के बाद बहुत से एप्लीकेशन दिखाई देंगे, जिनमें से ध्यान दीजिए यही एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है। ध्यान से देख लीजिए, एक मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। फोर पॉइंट थ्री इसकी रेटिंग है, काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। डाउनलोड करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद एक्सेप्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। एक्सेप्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक्सेप्ट पर क्लिक करने के बाद अलाउ नाउ पर क्लिक करेंगे। अलाउ नाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों से परमिशन मांगेगा। तो चलिए इसको हम परमिशन दे देते हैं। सभी एप्लीकेशन को परमिशन मिली है, always on display को भी यहाँ से हम परमिशन दे देते हैं। अब इसके बाद बैक आएंगे। बैक आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड में है मे बी लेटर का ऑप्शन, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत से ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आपको मिलेगा वॉच फेस कस्टमाइजेशन का ऑप्शन। वॉच फेस कस्टमाइजेशन के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को कुछ बेसिक सेटिंग होती है, अगर करना चाहते हैं कर सकते हैं, जैसे कि डिजिटल क्लॉक साइज, इस पर क्लिक करके जो क्लॉक शो होगी आपके lock screen पर उसका साइज सेलेक्ट कर सकते हैं। हावर्स का कलर चेंज करना चाहते हैं, मिनट का कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे कलर उसका चेंज कर सकते हैं। हावर्स का कलर कुछ और रख सकते हैं, मिनट का कलर कुछ और रखना चाहते हैं रख सकते हैं। A M P M show करना चाहते हैं इस पर क्लिक कर दीजिए। शो ट्वेंटी फोर हावर्स शो करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर दीजिए। और फाइनली यहाँ पे ऑन स्क्रीन मेमो का ऑप्शन आपको मिल जाता है। इस पर क्लिक करके आप अपने lock screen के लिए अपना नाम लिख सकते हैं, जो कि आपके lock screen पर always on display show होगा। यहाँ पे हम लिख देते हैं मुकेश मौर्य लिख दे रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे नंबर, मोबाइल नंबर, नाम कुछ भी लिखना चाहते हैं यहाँ पे लिख सकते हैं, सब कुछ सपोर्ट करता है। एक इमोजी भी हमने लगा दिया। इसके जस्ट नीचे है मेमो फॉन्ट साइज का ऑप्शन, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो आपने lock screen के लिए अपना नाम लिखा है इसका साइज आप लोग कम और ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद इसके बाद है मेमो टेक्स्ट कलर, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो आपने lock screen के लिए अपना नाम अभी अभी लिखा है उसका कलर आप लोग कैसा चूज करना चाहते हैं, कैसा दिखाना चाहते हैं, जो भी कलर आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट करना है सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे कुछ और बेसिक सेटिंग है, इनको अगर आप लोग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बाकी ऐसे ही आप इसको छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पे हम कुछ भी नहीं करने वाले हैं। Battery display, charging status, battery size, यहाँ पे कुछ भी हम शो नहीं करना चाहते हैं तो इसमें हम कुछ भी नहीं करेंगे। फाइनली दोस्तों सब कुछ हमारा सेटअप हो चुका है। फाइनली इस एप्लीकेशन को हम कट कर देंगे। कट करने के बाद फाइनली इस एप्लीकेशन को हम लॉक करेंगे। लॉक करने के बाद हमको जो है चार सेकेंड वेट करना है, मैक्सिमम चार सेकेंड सिर्फ वेट करना है। इसके बाद आप लोग देखेंगे यहाँ पे always on display के रूप में आपका जो नाम दिखाई देगा, यहाँ पे always on display show होगा। और यहाँ पे जो हमने ए एम पी एम जो सेट नहीं किया था और जो यहाँ पे वॉच जो है यहाँ पे देख सकते हैं मिनट का कलर और हावर्स का कलर दोनों यहाँ पे चेंज है। अगर आपको वीडियो पसंद आई दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।